दोस्तों फाइनली झारखंड मुक्ति मोर्चा ने अपने लोकसभा इलेक्शन 2024 के लिए दो कैंडिडेट की सूची जारी कर दी है, जिसमें से एक गिरिडीह और दूसरा दुमका लोकसभा क्षेत्र यहाँ पे उन्होंने जारी करी है। काफी महत्वपूर्ण सीट है और जेएमएम ने इस बार काफी महत्वपूर्ण कैंडिडेट को उतारा है। दुमका लोकसभा क्षेत्र हमेशा चर्चा का विषय बना रहता है, क्योंकि ये एक ऐसी सीट है जहां पे शिबू सोरेन जी एक बार चुनाव हार चुके हैं, कई बार वो चुनाव जीत चुके हैं। यहाँ पे हेमंत सोरेन जी चुनाव जीत चुके हैं मगर कई बार हार भी चुके हैं। यदि हम बात करें तो ये सीट काफी महत्वपूर्ण सीट हो जाती है। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे कि आखिर दुमका लोकसभा सीट में किसे जेएमएम ने उतारा है। तो यदि हम बात करें तो ऐसा तो पहले ही पता था कि मथुरा महतो जी ये जो है गिरिडीह से जो है यहाँ पे चुनाव लड़ने वाले हैं लोकसभा इलेक्शन की, अभी फिलहाल ये टुंडी से विधायक हैं। यदि हम बात करें तो यदि दुमका लोकसभा क्षेत्र की बात करें तो झारखंड मुक्ति मोर्चा ने जेएमएम ने नलिन सोरेन जी को उतारा है, जो सात बार विधायक रह चुके हैं। तो हम लोग डिटेल में देखेंगे उनके बारे में भी। तो यहाँ पे सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे कि ये हम जिस लोकसभा क्षेत्र की बात कर रहे हैं वो कहाँ पे है। तो ये दुमका लोकसभा क्षेत्र आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये है दुमका लोकसभा क्षेत्र इस जगह में, ठीक है। तो ये है दुमका। तो यदि हम बात करें तो दुमका लोकसभा क्षेत्र में क्या है, ये जामताड़ा भी इसके अंतर्गत आता है, ठीक है। तो दुमका लोकसभा क्षेत्र के बारे में थोड़ी यदि बात करें तो इसमें आपको छह विधानसभा क्षेत्र देखने को मिलेंगे, जिसमें से अभी एक शिकारी पाड़ा विधानसभा क्षेत्र जहां से नलिन सोरेन जी जो है जेएमएम के कैंडिडेट के तौर पे विधायक है अभी, और वो सात बार यहाँ पे विधायक रह चुके हैं, समझ सकते हैं। तो यही यहाँ पे चुनाव में उतर रहे हैं। यदि बात करें आगे तो जामा काफी इंपॉर्टेंट सीट है, जहां से अभी सीता सोरेन जी विधायक हैं, जो यहाँ पे उनके अगेंस्ट में दुमका में चुनाव लड़ रही है। सीता सोरेन जी पहले जो है यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा काफ़ी महत्वपूर्ण है, वो जेएमएम में थी मगर अभी उन्होंने बीजेपी को ज्वाइन कर लिया है, ठीक है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण सीट हो जाती है। उसके बाद नाला विधानसभा क्षेत्र काफ़ी महत्वपूर्ण, आपको मालूम है कि रविन्द्रनाथ महतो जी जो कि हमारे झारखंड विधानसभा के अध्यक्ष स्पीकर हैं, वो जेएमएम की सीट से, जो कि आपको जामताड़ा जिले में पड़ता है, मगर यदि लोकसभा क्षेत्र की बात करें तो ये दुमका लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत आता है, ठीक है, जिला जामताड़ा है मगर, ठीक है। उसके बाद यदि हम बात करें तो जामताड़ा से इरफान अंसारी जी आपको मालूम है कांग्रेस की सीट से। उसके बाद हम यदि दुमका की बात करें तो बसंत सोरेन जी फिलहाल अभी विधायक हैं, जो कि हेमंत सोरेन जी के भाई हैं और शिबू सोरेन जी के पुत्र हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप इतनी चीज़ों को समझ रहे हैं। आगे हम चर्चा करते हैं, देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण सीट है चूंकि, और यहाँ पे जैसे ही यहाँ पे कैंडिडेट की घोषणा हुई, सीता सोरेन जी ने एक इंपॉर्टेंट मैसेज दिया है। उन्होंने कहा है कि सीता सोरेन जी ने क्या कहा है कि नलिन दा चाचा व अभिभावक है, ठीक है। हालांकि दा का यहाँ पे यूज किया है उन्होंने, मगर जो नलिन सोरेन जी हैं वो चाचा और अभिभावक के रूप में है, क्योंकि देखिए यदि हम नलिन सोरेन जी की बात करते हैं तो काफ़ी सीनियर लीडर हैं जेएमएम के और काफ़ी ग्राउंड टू अर्थ वो माने जाते हैं, तो काफ़ी दिग्गज नेता है, सात बार वो जीत चुके हैं। तो नलिन सोरेन जी चुनाव में जो है चाचा भतीजा रिश्ता नहीं चलेगा ये कह दिया है नलिन सोरेन जी ने, ठीक है, क्योंकि उनके अगेंस्ट में वो लड़ रही हैं, मगर यहाँ पे सीता सोरेन जी ने कहा है कि वो उनसे आशीर्वाद लेंगी, ठीक है। तो यहाँ पे ये बातें यहाँ तक चल रही हैं। आगे हम यदि बात करें तो यहाँ पे ऐसा ऐसे कयास लगाए जा रहे थे कि इसमें इस सीट पे कौन उतरेंगे। तो यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा हेमंत सोरेन जी, यहाँ पे ऐसा कयास लगाया जा रहा था कि हेमंत सोरेन जी उतरेंगे, मगर यहाँ से हेमंत सोरेन जी नहीं उतर रहे हैं, नलिन सोरेन जी को यहाँ पे उतारा जा रहा है, ठीक है। और यदि हम बात करें तो इसके पहले, ठीक है, शिबू सोरेन जी को हराया गया था। यदि हम बात करें तो इसका जो इसके पहले का जो लोकसभा इलेक्शन था 2019 वाला, इसमें सुनील सोरेन जी जो कि अभी फिलहाल वहाँ के एमपी हैं दुमका के, उन्होंने शिबू सोरेन जी को हरा दिया था। यह सुनील सोरेन जी अभी फिलहाल इन्होंने, हालांकि पहले तो नॉमिनेशन इन्होंने दारी, दा, दाखिल करा था 2 मार्च के आसपास में, फिर इनका नॉमिनेशन मतलब विड्रॉ करके जब सीता सोरेन जी बीजेपी में आ गई तो फिर बीजेपी से सीता सोरेन जी को अभी आज ही कल ही जो है मतलब कि इनको उतारा गया है, ठीक है। तो 2019 के इलेक्शन में यदि हम बात करें तो सुनील सोरेन जो कि बीजेपी के कैंडिडेट हैं, इन्होंने शिबू सोरेन जी जो कि जेएमएम के कैंडिडेट थे इनको हरा दिया था, ठीक है। तो ये यहाँ तक की कहानी है। आगे हम यदि देखें तो इसके पहले यदि उन्नीस की बात करें तो उन्नीस में शिबू सोरेन जी को हरा दिया गया था बाबूलाल मरांडी जो कि झारखंड के प्रथम मुख्यमंत्री हैं। मगर इसके पहले यदि बात करें तो शिबू सोरेन जी कई बार दुमका लोकसभा क्षेत्र से चुनाव जीत चुके हैं, तो काफी धाकड़ नेता है और ऐसे भी आपको मालूम है कि इन्हें दिसोम गुरु के नाम से जाना जाता है, तो इनका गढ़ है ये। तो ये सीट काफी महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि यहाँ पे मतलब कि दो दिग्गज, दोनों तरफ जो है दिग्गज यहाँ पे खड़े हैं आमने सामने। एक तरफ जी जो है नलिन सोरेन जी हैं, दूसरी तरफ है सीता सोरेन। यदि सीता सोरेन जी की बात करें तो ये तीन बार विधायक रह चुकी हैं। यदि हम बात करें ये जामा से विधायक रह चुकी हैं। तो यहाँ पे यदि बात करें तो 2019 का, उसके पहले का 2014 और उसके पहले हम यदि बात करें 2009, तो 2009 से जो है इन्होंने कैंडिडेट मतलब कि ये एमएलए का चुनाव लड़ती आई हैं और लगातार तीन बार इन्होंने चुनाव जीता है। तो देखना ये दिलचस्प होगा कि इस बार क्या होता है। उसके बाद यदि हम बात करें तो जैसा कि आपको मालूम है सीता सोरेन जी ये दुर्गा सोरेन जी की पत्नी है और दुर्गा सोरेन जी, स्वर्गीय दुर्गा सोरेन जी जो कि जेएमएम के काफ़ी इंपॉर्टेंट कैंडिडेट हुआ करते थे उस टाइम में, और इन्होंने जो है काफ़ी काम जो है जेएमएम के लिए किया था और शिबू सोरेन जी के सुपुत्र हैं ये। तो I hope इतनी चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.